तो दोस्तों, अगर आप क्रेडिटबी एप्लीकेशन के अंदर अपना bank account change करना चाहते हैं तो इस वीडियो को आप शुरू से लेके एंड तक देखते रहिएगा। देखो भाई, मैंने क्रेडिटबी एप्लीकेशन के अंदर जा कर के bank account change करने का काफ़ी प्रोसेस देख लिया, लेकिन वहाँ पर कहीं पर भी bank account change करने का ऑप्शन है ही नहीं। सो गाइस, मैंने इस पर क्रेडिटबी टीम से बात की थी चैट के जरिए दोस्तों, तो क्रेडिटबी टीम का एक ही कहना था कि अगर आप bank account को चेंज करना चाहते हैं तो हमको ईमेल करना पड़ेगा, ठीक है। तो ईमेल किस प्रकार करते हैं ताकि हमारा जो bank account है वो चेंज हो जाए, ठीक है। चलिए स्टार्ट करते हैं। सो गाइस, सबसे पहले आपको आ जाना होगा अपने जीमेल के एप्लीकेशन के अंदर। यहाँ पर आने के बाद दोस्तों आपको प्लस वाले आइकन पर क्लिक करना होगा। क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपको जो मैं आपको बताने वाला हूँ उसको ही आपको डालना है, ठीक है। यहाँ पर डालना है आपको हेल्प, हेल्प kreditbee dot in, ठीक है। ये इनकी ऑफिशियल जीमेल है, आपको इसी पे आपको मेल करना होगा और मेल में क्या लिखना होगा वो मैं आपको बता रहा हूँ, ठीक है। देखो भाई, मैंने ये जो सब्जेक्ट है ऑलरेडी लेके लिख के रखा हुआ है, मैं यहाँ पर कॉपी करके पेस्ट कर देता हूँ। और देखो जो मैं सब्जेक्ट यहाँ पर लिखूंगा वही सब्जेक्ट आपको लिखना है, दूसरा कुछ नहीं लिखना, ठीक है फ्रेंड। देखो भाई, यहाँ पर आपको लिखना है bank account change request, ठीक है। और उसके बाद आपको नीचे लिखना है dear Kreditbee team, please my registered bank account remove immediately, यानी कि दोस्तों जो हमारी बैंक रजिस्टर्ड है वो इमीडिएटली रिमूव कर दो। And please new bank account links immediately old bank account number आपको डाल देना है। और यहाँ पर दोस्तों ओल्ड bank account number डालने के बाद नीचे आपको न्यू bank account number डाल देना है, ये दोनों आपको डाल देना, ठीक है। तो ये सब इन्फॉर्मेशन डालने के बाद या तो क्रेडिटबी की टीम आपको वहाँ पर अपडेट कर देगी, आपका जो, अ, bank account है वो अपडेट कर देगी। अगर अपडेट नहीं करेगी तो ऐसे कंडीशन में क्रेडिटबी की जो टीम है वो आपका जो अकाउंट है उस अकाउंट में जो बैंक लिंक है ना, उस बैंक लिंक बैंक को अनलिंक कर देगी। फिर उसके बाद जैसे ही आप ऐप को ओपन करोगे वहाँ पर जो है bank account link करने का ऑप्शन आ जाएगा। यानी कि जैसे आप लोन लेंगे ना तो नया bank account link करने का ऑप्शन आ जाएगा और पुराना जो bank account है वो रिमूव कर दिया जाएगा, ठीक है, इस प्रकार से। लेकिन यहाँ पर एक बात आपको ध्यान में रखना है कि आपको क्रेडिटबी टीम को बात तो करनी है, ठीक है, मैसेज तो करना है, लेकिन ये मैसेज आपको रजिस्टर्ड जीमेल आईडी से करना है, ना कि कोई फेक जीमेल आईडी से, ठीक है। अगर आप फेक जीमेल आईडी से करेंगे तो ये आपका प्रोसेस कंप्लीट नहीं होगा, ठीक है। और कई बंदे बोलते हैं कि सर, अ, क्रेडिटबी टीम को हम मैसेज तो करते हैं लेकिन रिप्लाई आता ही नहीं। ये नहीं हो सकता, रिप्लाई आता है। देखो रिप्लाई आप इस जगह पे देख रहे होंगे, ठीक है, तो कभी कभार क्या होता है कि जो मैसेज जीमेल पे भेजती है क्रेडिटबी टीम वो यहाँ पर शो कर देती है, लेकिन जो इम्पोर्टेंट मैसेज होती है ना वो कभी कभार जीमेल यहाँ पर भेज देती है स्पैम फोल्डर पे, ठीक है, यहाँ पर। तो यहाँ पर भी आपको देखना है, ठीक, यहाँ पर भी देखना है कि मैसेज आया है कि नहीं आया। आपको अपने सभी फोल्डर को चेकआउट करते रहना है। देखो मैंने कुछ टाइम पहले क्रेडिटबी में मैसेज किया था my credit kreditbee credit card permanently close request, ठीक है, और मैंने इस पर एक वीडियो भी बनाया था दोस्तों। तो इस पर जो है क्रेडिटबी की टीम ने मुझे मैसेज किया था, देखो, ठीक है। लेकिन ये जो मैंने मैसेज, ये जो मैंने इनको रिक्वेस्ट भेजी थी ना, ये मैंने इसी जीमेल आईडी से भेजी थी और ये जीमेल आईडी मेरी क्रेडिटबी से रजिस्टर्ड नहीं है। तो यहाँ पर सिर्फ क्रेडिटबी ने ये बताया है कि आप रजिस्टर्ड जीमेल आईडी से मेल करो और हमको पता चले कि कौन मेल कर रहा है और रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर, ये सब कुछ हमको पता चलना चाहिए। तो उनको क्या है, जो मैंने जानकारी यहाँ पर लिखी ना यहाँ पर, ठीक है, उनको मैच मिली ही नहीं, ठीक है। तो उन लोगों ने क्या कहा, उन लोगों ने कहा कि आप रजिस्टर्ड जीमेल आईडी से ही मुझे कांटेक्ट करें और बताएं क्या प्रॉब्लम्स है, ठीक, बस। तो कहते हैं कि रिप्लाई नहीं आता, भाई रिप्लाई आता है, 99% रिप्लाई आता है। आप क्रेडिटबी की टीम को एक बार मैसेज करके देखो। देखो यहाँ पर हमारा जो है टिकट जनरेट हो चुका है, ठीक, यहाँ पर देखो हमारा टिकट जो है वो जनरेट हो चुका है। जो हमने मैसेज अभी किया है ना क्रेडिटबी टीम को, उसका टिकट जनरेट हो चुका है। और हमारा क्यूरी क्या था, हमारा क्यूरी यही था ना कि क्रेडिटबी के, के अंदर bank account को चेंज करना, ठीक है, bank account change request, ठीक। यहाँ पर देखो हमारा टिकट जनरेट हो चुका और इसका रिस्पॉन्स 24 घंटे में हमारे पास में आ जाएगा, ठीक है। तो इस प्रकार के माध्यम से आप मेरे भाई बहुत ही आसान तरीके से आप क्रेडिटबी से बात कर सकते हो, सारी प्रॉब्लम सॉल्व करा सकते हो। सो गाइस वीडियो आपको कैसा लगा यार दोस्तों कमेंट बॉक्स में लिख के जरूर बता दें। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कर सकते हैं, दोस्तों के साथ शेयर कर सकते हैं। और अगर आपके मन में कुछ भी सवाल है, कंफ्यूजन है, तो वीडियो के नीचे कमेंट करके हमसे पूछ सकते हैं। मिलेंगे दोस्तों नेक्स्ट एक और वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।